फूलपुर विधानसभा क्षेत्र के उपचुनाव में samajwadi party के प्रत्याशी मुज्तबा सिद्दीकी के खिलाफ अनुसूचित जाति के लिए अमर्यादित टिप्पणी करने पर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। वहीं मुज्तबा सिद्दीकी का कहना है कि सोशल मीडिया में मेरे बयान को तोड़ मरोड़कर पेश किया जा रहा है, जबकि मैंने इस तरह का बयान कहीं नहीं दिया है। यह प्राथमिकी बसपा के फूलपुर विधानसभा क्षेत्र इकाई अध्यक्ष राजकुमार गौतम ने सराय इनायत थाने में दर्ज कराई है। मुज्तबा सिद्दीकी पर एक टीवी चैनल में डिबेट के दौरान अमर्यादित टिप्पणी का आरोप लगाया गया है। इस बारे में सपा प्रत्याशी ने कहा है कि वंचित समाज उनके साथ है। उन्होंने अपनी समझ से किसी के लिए भी कोई आपत्तिजनक बात नहीं की है, फिर भी यदि किसी को उनकी बातों से ठेस पहुँची हो तो वह क्षमा याचना करते हैं। उन्होंने कहा कि मैं पूर्व में बहुजन समाज पार्टी का सिपाही रहा हूँ और तीन बार का विधायक भी रहा हूँ। मेरी ऐसी कोई दुर्भावना किसी समाज के प्रति नहीं है। मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाना दुखद है। फिर भी मेरे बयान से अगर किसी की भावना को कोई ठेस पहुँची हो तो मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। मैं डॉक्टर अंबेडकर एवं डॉक्टर लोहिया की विचारधारा को मानने वाला व्यक्ति हूँ और इन्हीं महापुरुषों के बताए रास्ते पर सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर राजनीति में सेवा करता रहूँगा।